studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों लगता है किसानों का जो पूरा प्रोटेस्ट है वो अभी आगे लंबा चलने वाला है, क्योंकि कल मैंने वीडियो बनाया था और आपको बताया था कि सरकार ने एक प्रपोजल दिया है। उस प्रपोजल के अंदर पांच और क्रॉप्स के ऊपर जो MSP है वो अगले पांच सालों के लिए दिया जाएगा। मतलब आपको पता ही होगा इस समय जो सरकार MSP पे प्रोक्योर करती है वो या तो पैडी का करती है या तो वीट का करती है, लेकिन सरकार ने कहा कि हम अगले पांच सालों के लिए पांच और क्रॉप्स के ऊपर जो प्रोक्योरमेंट है वो करेंगे किसानों से। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो जो फार्मर यूनियंस है उनका कहना है कि ये हमें एक्सेप्टेड नहीं है। ये आप देख पाओगे, not in our interest, farmer leaders reject government's proposal on MSP. और बताया जा रहा है कि 21 फरवरी से, मतलब कल से जो है वापस दिल्ली चलो का जो पूरा प्रोटेस्ट है वो शुरू होने वाला है। तो इसको हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए यहां पर एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं बताऊंगा वीडियो में कि सरकार का मेन मकसद क्या था। मतलब कि अभी तक आप देख रहे होंगे सरकार पूरी तरह से रिजेक्ट कर सक कर चुकी थी कि हम कोई भी एक्स्ट्रा MSP अब और नहीं देने वाले। लेकिन ऐसा अचानक से क्या हुआ जिसकी वजह से सरकार ने पांच और क्रॉप्स के ऊपर MSP देने का निर्णय किया था। और अगर इसको किसान एक्सेप्ट कर लेते तो इसमें क्या बेनिफिट होता, क्या चीजें होती, वो सारी सब कुछ मैं आपको बताऊंगा वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एक ऐसा बैच चाहते हैं जिसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आपको कराया जाए, तो हमारा फाउंडेशन बैच ले सकते हैं। इस बैच के अंदर आपको लाइव क्लासेस तो मिलता ही है, लेकिन इसके साथ साथ एक पर्सनल मेंटर भी अलॉट किया जाता है। डायरेक्टली आप पूरे प्रिपरेशन के दौरान अपने मेंटर से कनेक्ट रह सकते हैं ताकि कभी भी कोई भी डाउट हो तो आपके वो रिजॉल्व हो जाएं। इसके अलावा टेस्ट सीरीज हो गया, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, सब कुछ आपको मिलेगा। कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं है। हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करिए कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए अभी क्या हुआ था कि कई राउंड्स ऑफ टॉक चल रहे थे, बातचीत हो रही थी सरकार और किसानों के बीच में। तो यहां पर जो फोर्थ राउंड ऑफ टॉक हुआ था, जो कि संडे की रात को देर रात तक चला था, करीब संडे की रात को साढ़े आठ बजे वो स्टार्ट हुआ था और मुझे पता है शायद साढ़े बारह एक बजे तक ये पूरा टॉक चला था, बातचीत हुई थी फार्मर्स और, और जो है आपका सरकार के बीच में। उस समय सरकार ने एक प्रपोजल दिया और कहा कि यहां पर पांच और क्रॉप्स के ऊपर हम आपको MSP प्रोवाइड करने के लिए रेडी हैं। पांच उसमें से अगर आप देखोगे तो तीन पल्सेस थे और एक हो गया आपका कॉटन और जो है एक और हो गया आपका मेज, ठीक है। तो इन पांच के ऊपर सरकार कह रही थी कि हम MSP देंगे आपको, ठीक है। इसको लेकर अब फार्मर्स को डिसाइड करना था कि क्या वो सरकार का ये प्रपोजल एक्सेप्ट करने वाले हैं कि नहीं। फाइनली यहां पर जो किसान हैं वो कल शाम को आए और लीडर्स ने बताया कि देखिए ये हमें एक्सेप्टेड नहीं है, क्योंकि हम चाहते हैं, हमारा जो डिमांड है कि MSP सभी के सभी 23 क्रॉप्स के ऊपर दिया जाए।
और यहां पर आप देख सकते हो कि सरकार जो प्लानिंग कर रही थी वो चीज़ों को थोड़ा सा सुलझाने की कोशिश कर रही थी कि कम से कम चलो और पांच और क्रॉप्स के ऊपर हम एमएसपी अगर प्रोवाइड करेंगे तो हो सकता है शायद यहां पर बात बन जाए। और इसके लिए बेसिकली अगर आप देखोगे ना, जो बातचीत हुई थी उसमें सरकार ने ये कहा था कि ये जो प्रोक्योरमेंट है पांच और क्रॉप्स का, वो बेसिकली किया जाएगा जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं सरकार की, दैट इज एनसीसीएफ हो गया, नाफेड हो गया, ये अगले पांच सालों के लिए किसानों के साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और एमएसपी पे ये इन, इन, इसको बाई करेंगे और उस पर कोई भी क्वांटिटी लिमिट भी नहीं होगा। और यहां पर जहां तक कॉटन का सवाल है तो कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया वो किसानों से यहां पर प्रोक्योरमेंट करेगी। तो बेसिकली अगर आप देखोगे ना एक्चुअली, तो जितना भी क्रॉप्स होता है, मतलब जिसपे एमएसपी अनाउंस करती है सरकार मिनिमम सपोर्ट प्राइस, तो वो टोटल 23 क्रॉप्स पर करती है, जिसमें शुगर केन भी है। तो यहां पर आप देख सकते हैं जिन पल्सेस की हम बात करें, पल्सेस तो कई तरह के होते हैं, आप देख पाओगे यहां पर, लेकिन जो तूर हो गया दैट इज अरहर, ठीक है, एक तो ये, फिर दूसरा उड़द, ये पल्स हो गया, और ती, तीसरा है आपका लेंटिल जिसको मसूर दाल कहा जाता है। तो ये तीन पल्सेस हो गए, ये मेज हो गया और कॉटन हो गया। इनके ऊपर सरकार ने कहा कि हम आपको एमएसपी प्रोवाइड करेंगे। एमएसपी का मतलब हो गया, अगर आप देखोगे 2023-24 का जो सरकार ने पिछले साल एमएसपी अनाउंस किया था, ये आप देख सकते हो जो मसूर दाल है उसके ऊपर 6425 पर क्विंटल, फिर वैसे ही अरहर है, इसके अलावा उड़द है, कॉटन है, मेज है, ठीक है, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि जो अभी लेटेस्ट एमएसपी अनाउंस किया जाता 2024-25 के लिए, तो उसके हिसाब से ऑब्वियस सी बात है उसका दाम ज्यादा होता है इनसे, तो उसके हिसाब से प्रोक्योरमेंट किया जाता। और ये जो दाम है वो बेसिकली कई सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए ये कैलकुलेट किया जाता है बाई सीएसीपी के द्वारा, ठीक है। तो वो सब तो आप सबको पता ही है, लेकिन क्वेश्चन यहां पर यह है कि अचानक से ऐसा क्या हुआ, सरकार रेडी हो गई कि हम पांच क्रॉप्स के ऊपर आपको एमएसपी देने के, के लिए तैयार हो सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अभी तक यही आप देख रहे होगे ना न्यूज़ से लेकर हर जगह कि सरकार और एमएसपी नहीं देना चाहती क्योंकि और ज़्यादा फिस्कल बर्डन बढ़ सकता है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसके पीछे का राज मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली यहाँ पर एक ट्विस्ट ये है कि सरकार ने यह कहा कि ये जो हम खरीदने की बात कर रहे हैं ना, वो सिर्फ उन्हीं किसानों से खरीदेंगे जो अपने क्रॉप को पैडी और वीट से डाइवर्सिफाई करेंगे। मतलब जो किसान इस समय पंजाब के अंदर ऑलरेडी जो पैडी है, जो राइस वाला हो गया या फिर वीट गेहूं हो गया, अगर आप उसकी खेती ऑलरेडी कर रहे हो और अगर आप ये डाइवर्सिफाई करके इन पांचों क्रॉप्स पर अगर आप कोई भी क्रॉप उगाते हो तो ही यहां पर आपका प्रोक्योरमेंट किया जाएगा, ठीक है। अब ऐसा क्यों? देखो यहां पर आपको एक चीज समझने की जरूरत है। बताया यह जा रहा है, आपको पता होगा कि एक तरह से पंजाब में एक वाटर क्राइसिस जैसी सिचुएशन देखने को मिल रही है। यहाँ पर आ, कई सारे बेनिफिट्स पंजाब के किसानों को मिले हैं आ, लंबे समय से। स्पेशली आपको पता है जो ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था, तो उसकी वजह से जो वहाँ के किसान हैं वो या तो ज़्यादातर वीट या फिर पैडी, यही दो चीज़ उगाते हैं। और ये वाटर इंटेंसिव क्रॉप है, बहुत ज़्यादा इसमें पानी चाहिए होता है। तो ग्राउंड वाटर से काफ़ी सारा पानी निकाला गया निकाला गया, जिसकी वजह से आज ग्राउंड वाटर लेवल बहुत नीचे जा चुका है, ऑलमोस्ट नील के बराबर हो चुका है। तो यहां पर सरकार को लगा कि अगर हम उनको डाइवर्सिफाई कर सकें, हम उनको प्रोत्साहित कर सकें कि आप वीट और पैडी की जगह जो पल्सेज हैं अगर आप वो उगाते हो तो सरकार को भी इससे फायदा हो सकता है, क्योंकि आपको समझना है कि पल्सेज के दाम आपको याद होगा बहुत बढ़ रहे थे और इसीलिए सरकार को इंपोर्ट भी कराना पड़ गया था। तो हमें इंपोर्ट ना कराना पड़े, हमें उसका प्रोडक्शन भारत में ही मिल जाए, तो इससे सरकार को इन्फ्लेशन कंट्रोल करने में भी आसानी हो जाएगी। जहां तक कंज्यूमर्स का सवाल है, कंज्यूमर्स के लिए भी फायदा है क्योंकि सस्ते दाम पर पल्सेज मिल जाएंगे। और यहां पर सरकार कह रही है किसानों से कि हम आपको मिनिमम दाम तो देंगे ही उन पल्सेस का, तो इससे विन विन सिचुएशन हो सकता था। जहां तक भारत की पल्सेस प्रॉब्लम की बात है, मैं आपको बता दूं, ध्यान रखिएगा कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि हम सबसे बड़े कंज्यूमर भी हैं। हम प्रोड्यूस तो करते हैं, लेकिन जितना भी प्रोड्यूस करते हैं वो हमारे लिए सफिशिएंट नहीं होता। आ, देखो, अगर हम पल्सेस में देखें तो चना और मूंग, यही दो पल्सेस हैं जहां पर हम सफिशिएंट हैं। बाकी के जैसे तूर हो गया, मसूर दाल हो गया, उसमें हमें इंपोर्ट कराना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, हर साल 23 लाख टन जो पल्सेस हैं वो कंज्यूम किया जाता है, जिसमें से 15 से 16 लाख टन तो भारत में प्रोड्यूस हो जाता है, लेकिन बाकी हम इंपोर्ट कराते हैं। फॉर एग्जाम्पल पिछले साल 4.85 लाख टन जो पल्सेस हैं, बेसिकली मसूर दाल, वो हमने कनाडा से इंपोर्ट कराया था। और इसके अलावा भी आप देखिए तो म्यांमार, मोजाम्बिक, ऑस्ट्रेलिया, रशिया, वहां से भी हम इनको इंपोर्ट कराते हैं। तो अगर मान लो यहां पर ये farmers के द्वारा एक्सेप्ट कर लिया जाता ये प्रपोजल, तो एक तरह से यहां पर जो मैं आपको बोल रहा था कि farmers उसको उगाते तो हमारे देश में प्रोडक्शन बढ़ता, तो हमें बाहर से मंगाने की जरूरत नहीं पड़ती। अब क्या होता है, जब हम इंपोर्ट करते हैं तो हमारा फॉरेक्स रिजर्व घटता जाता है, आपको पता ही है, डॉलर्स में पे पे करना होता है, तो वहां पर हमें राहत मिल जाती और कंज्यूमर्स के लिए तो राहत थी। लेकिन इसके साथ साथ जो पंजाब और उनके farmers हैं, पंजाब के farmers, उनके लिए भी बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होता। कैसे? देखो, अभी farmers के द्वारा क्या डिमांड किया जा रहा है कि हमें एमएसपी लीगल करके दो, और वो भी स्वामीनाथन फॉर्मूला। और ये बात सबको पता है कि ये चीज एक्चुअली में अगर आप देखोगे प्रैक्टिकल टर्म्स में ये शायद पॉसिबल नहीं है। It is almost next to impossible, क्योंकि क्या है ना कि यहां पर जो एमएसपी देने की बात कही जा रही है स्वामीनाथन फॉर्मूला के हिसाब से, और 23 क्रॉस पर अगर वो दे दिया जाएगा तो एक बहुत बड़ा बजट जो है वो चला जाएगा। अब मान लो इसमें प्रॉब्लम यहां पर एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि ना तो जो प्राइवेट सेक्टर है फिर उसको खरीदेंगे और फिर सरकार को वो पूरा खरीदना पड़ेगा और सरकार उसको खरीद कर रखेगी कहां, और अल्टीमेटली जो आज के डेट में जितना खरीदती है वही यूटिलाइज नहीं कर पाती।
आपने देखा होगा सरकार ने फाइनली डिसाइड किया कि और अगले पाँच सालों के लिए जो फ्री फ्रूट ग्रेन का स्कीम चलाया गया था कोविड के समय, उसको फर्दर कंटिन्यू किया जाएगा। तो ये शायद प्रैक्टिकल दिख नहीं रहा था। तो यहां पर ये एक बड़ा सोल्यूशन हो सकता था कि जो वीट पैडी का साइकिल चल रहा है इस समय, फंसा हुआ है पंजाब का फार्मर, उससे उसको बाहर निकलने में एक आसानी हो जाती, क्योंकि वाटरलेस फ्यूचर देख रहा है पंजाब के अंदर इस समय। तो यहां पर सरकार ने यही कहा कि जो भी आप में से लोग वीट और पैडी उगाते हैं, अगर आप उसकी जगह ये पांच क्रॉप्स में से कुछ भी उगाओगे, पल्सेस वगैरह ग्रो करोगे, तो हम मतलब बिना किसी लिमिट पर, अब ऐसा नहीं है कि सरकार ने ये नहीं कहा है कि अगर आप हंड्रेड क्विंटल है हम उतना ही प्रोक्योर करेंगे, ऐसा नहीं है, अनलिमिटेड जितना भी आप उगाओगे वो सब हम परचेस करेंगे। तो एक तरह से farmers को भी एक, एक प्रकार से सिक्योरिटी मिल जाती कि कल के डेट में सरकार इससे मना नहीं करेगी। लेकिन अभी के लिए क्या हुआ है, अब देखो यहां पर क्या हो रहा है कि जो संयुक्त किसान मोर्चा नॉन पॉलिटिकल के लीडर हैं जगजीत सिंह दालेवाल, उन्होंने कहा है कि देखिए ये डिमांड, ये जो प्रपोजल है वो हमें एक्सेप्टेड नहीं है, यहां पर हम 23 के 23 क्रॉप्स पर MSP चाहते हैं। अब देखना होगा सरकार इसको लेकर क्या करती है, क्योंकि यहां पर अब क्या है कि 20 कल से जो है दिल्ली चलो मार्च जो है वो फिर से प्रोसीड होने वाला है। और आपको पता है कितना ज्यादा टेंशन बना हुआ है बॉर्डर पर, एक तरफ पुलिस है, पूरी सीमा पूरा बल लगा रखी है सरकार, पुलिस की तैनाती कर रखी है, और दूसरी तरफ किसान है, बड़े बड़े बैरिकेड्स लगे हुए हैं। तो डर यहां पर यही है कि क्या वॉयलेंस फिर से वहां पर होने वाला है। मंडे को यहां पर अगर जो दालीवाल साहब हैं उन्होंने ये कहा कि देखिए सरकार जो है जो प्रपोजल लेकर आई है वो सिर्फ जो किसान राइस से पल्सेस की तरफ जाना चाहते हैं उन्हीं को फायदा होगा, सरकार को सभी 23 क्रॉप्स पर देना चाहिए। क्योंकि जैसे कि फॉर एग्जाम्पल उन्होंने एग्जांपल बताया कि सेंट्रल गवर्नमेंट पाम ऑयल को इंपोर्ट करती है बाहर से, जिसपे सरकार हर साल 1.7 लाख करोड़ खर्च करती है। तो रादर देन स्पेंडिंग 1.7 लाख करोड़ आउटसाइड, सरकार को ये भारत के किसानों को देना चाहिए। तो इधर से farmers का भी कहना है कि देखिए सरकार बाहर क्यों खर्च कर रही है, यहां पर खर्च करे भारत के अंदर। तो लेट्स सी अब इसको लेकर क्या होता है, आपका क्या सोचना है इसको लेकर मुझे जरूर बताइएगा। लेकिन जो एक इंपॉर्टेंट अपडेट था वो मैंने आपको बता दिया, और कल से farmers का कहना है कि हम फिर से दिल्ली की तरफ कूच करने वाले हैं। लेट्स सी, जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो भारत में जो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है वो आपको कौन से सेक्टर में देखने को मिलता है इन चार में से? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।